आकाश बाई जूस द्वारा कल स्टाइल ना सार्वत्रिक विकास अने सशक्ति करन माटे एजुकेशन फॉर आल पहलनी शरुआत करी तेनी फ्लेक्सिप नेशनल स्कॉलर्शिप एक्जाम एन्थे 2022 ना भागरुपे लगभग बेहजार वनचीत अने कन्या विध्यार्थी होने मफत नीत अने चीत कोचिंग अने स्कॉलर्शिप पुरीपाडवामा आउशे आ पहल खासकरी ने कन्या विध्यार्थी हो जेओ आर्थीक रिते नबड़ा परिवार मा थी आवे छे और एक गल्ड चाइल्ड अथवा सिंगल पैरेंट माता धरावता परिवारों नी मदद माटे छे आ प्रोजेक्ट अनुसार तमाम पसंगी पामनार विध्यार्थी हो नी आकास बाई चक्स ने नेशनल टेलेंट हंट एक्जाम 2022 जे संस्ता नी फ्लेक्शिप स्कॉलर्शिप एक्जाम चे ते 5 सी 13 नवेंबर 2022 नी वचे देश भर्मा अनलाइन अने ओफलाइन बनने मोड मा युजा शे एजुकेशन फॉर आल पहल नी स्कॉलर्शिप अने रेगूलर एंथे स्कॉलर्शिप उप्रांत नी छे भूतकार नी जेम एंथे बेहजार बावीस तेर मी एडिशनल होश्यर विध्यार्थियों नी सोट अका सुधी नी स्कॉलर्शिप ते मजे साथिस रेष लड़का के विवन इंपॉर्मेंT45 चे उपर काम करें इंथे प्लस जो बच्चे जो लड़कियां बीपीज स्क्सर्में रहे हैं प्लस जो बच्चे ऐसे जो सिंगल पैरेंट है, सिंगल इंग मदर है जो बीपीजके के बच्चे हैं, उनको हम 2,000 बच्चों को हम यह इसक् रिष्न करेंगी और अंथे में हम जो है जो हम प्रेंट्स होते हैं जो हम से जोड़ते हैं। उनपको फाइनसर रेलिफ जोड़ते ह। नौवर में हम यह उक्जाइम करेंगे ऑफ 105 से जो हैं that ऑनलाइन मौड और ऑफलीन मौड कर रहे हैं। जो है 20 लाग बच्चे इसे जामे रेश्ट का। जो है 23.26 लाग बच्चे इसे जामे रेश्ट का। जो है 24.26 लाग बच्चे इसे जामे रेश्ट का। बागे इसे जामे रेश्चे से नामे इसे सहי जामे रेश्ट का। झाल झाल